Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे थे Vacab विथ Mnemonics। तो चलिए आज फिर से स्टार्ट करते हैं और कुछ सीखते हैं नए नए वर्ड। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे सबसे पहला वर्ड है हमारा एक्चुएट। एक्चुएट, इसका मीनिंग क्या होता है? प्रेरित करना। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो एक्चुएट मीन्स क्या होता है? प्रेरित करना। तो आप इसका की पॉइंट कैसे लगाएंगे? एक वर्ड होता है फ्लैक्चुएट, फ्लैक्चुएट, एक्चुएट, फ्लैक्चुएट। तो फ्रेंड्स, फ्लैक्चुएट मीन्स क्या होता है? प्रवाहित करना। तो किसी कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड फ्लैक्चुएट करने से, प्रवाहित करने से इलेक्ट्रिसिटी प्रेरित हो जाती है। यानी फ्लैक्चुएट मीन्स प्रवाहित करना और एक्चुएट मीन्स प्रेरित करना। यानी किसी कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड फ्लैक्चुएट करने से इलेक्ट्रिसिटी प्रेरित हो जाती है, यानी एक्चुएट मीन्स प्रेरित करना। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा friends? Incite, activate, rouse, animate, actuated. तो इसको आप ध्यान रखना। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा एक्यूमेन, एक्यूमेन, एक्यूमेन क्या है? एक्यूमेन। तो आप ये सब छोड़िए, आप बोलिए इसको आप क्या पढ़ेंगे? एकोमेन, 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 एकुमेन, एकुमेन, यानी एक ओमेन, एक ओमेन, यानी एकोमेन, एकोमेन। तो एकोमेन मीन्स शार्प दिमाग वाला। तो आप क्या बोलेंगे? एकोमेन, एकुमेन, एक ओमेन यानी एक औरत, यानी एक ओमेन बहुत शार्प दिमाग वाली होती है। एक ओमेन या फिर बोलिए एकुमेन यानी एक मेन, एकुमेन, एकोमेन यानी एक आदमी बहुत शार्प दिमाग वाला होता है, या एक ओमेन बहुत शार्प दिमाग वाली, चाहे एक ओमेन या फिर एकुमेन, ऐसे करके पढ़िए। यानी एकुमेन मीन्स क्या हो जाएगा? शार्प दिमाग वाला। देखिए फ्रेंड्स, इसका सिनोनिम है शार्पनेस, कीननेस, एक्यूटनेस, कैनिनेस और क्या है? पिनिट्रेशन। तो इसको आप ध्यान रखना, सब में नेस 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 करके लगा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा अडेज, अडेज, अडेज। तो आप इसको क्या बोलेंगे? <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, तो इसका मीनिंग होता है फ्रेंड्स, अडेज मीन्स पुरानी कहावत, जिसको हम प्रोवर्ब बोलते हैं। यानी अडेज मीन्स पुरानी कहावत। इसको आप क्या बोलेंगे? अधेड़ एज, अधेड़ एज, अधेज, अधेड़ एज, अधेड़ एज, या फिर बोलिए आधा एज, आधा एज, आधा एज, यानी अधेड़ एज, यानी जो अधेड़ उम्र। अधेड़ क्या बोलते हैं? जो बहुत पुराने जमाने के लोग होते हैं उनको बोलते हैं अधेड़ आदमी, यानी अधेड़ उम्र के आदमी, आधे एज के आदमी पुरानी कहावतों का बहुत इस्तेमाल करते हैं। जैसे वो लोग बोलते रहते हैं, कुछ भी बोलेंगे उसमें मतलब कहावत ज़्यादा यूज करते हैं। क्या बोलेंगे? आ, क्या बोलते हैं, एक चना बाहर नहीं फोड़ सकता, ये तो प्रोवर्ब ही है शायद, हाँ। और क्या बोलेंगे? आँख का अंधा नाम नयन सुख, ऐसे करके बहुत सारी प्रोवर्ब हैं जो हम बोलते रहते हैं। जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो फ्रेंड्स ये सब है। तो उसी तरह से मतलब एक जो बूढ़े आदमी लोग होते हैं, देखेंगे आप वो बहुत सारे ऐसे मुहावरे यूज करते हैं। तो अडेज मीन्स क्या हो जाएगा? पुरानी कहावत। इसका synonym friends maxim, saying, aphorism, apophthegm, apophthegm. तो इसको आप ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए हमारा है एडामेंट, एडामेंट, एडामेंट। इसका मीनिंग क्या होता है? बहुत कठोर, बहुत कठोर। तो आप इसको छोड़िए, मैं आपको बताती हूँ एक अलग सा अच्छा सा। तो देखिए इसको आप कैसे पढ़ेंगे? आदम आंट, आदम आंट। आदम के, किसको बोलते हैं? जैसे हम बोलते हैं ना आदमखोर भेड़िया, आदमखोर भेड़िया। तो ऐसे आप यहाँ पे क्या बोलेंगे? आदमखोर चींटी, आदम चींटी, आदम यानी आदम आंट, आदम आंट, आदम आंट बहुत कठोर होती है, आदम आंट बहुत कठोर होती है, आदम आंट बहुत कठोर होती है, यानी एडामेंट मीन्स बहुत कठोर। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? ऑब्स्टिनेट, मैग्नेट, लोडस्टोन। तो इसको आप ध्यान रख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा adapt, adapt, adapt. Adapt means क्या होता है? अनुकूल बनाना, यानी अडेप्ट, एडॉप्ट। देखो यहाँ से एक चीज़ और आप ध्यान दे लीजिए कि अगर यहाँ पे A D A P T यानी एडाप्ट है तो इसको हम, इसका मीनिंग होता है अनुकूल बनाना। और अगर यहाँ पे A D O P T यानी एडॉप्ट, ये क्या है? एडाप्ट, ये क्या है? एडॉप्ट। तो इसका मीनिंग क्या होता है? गोद लेना, यानी एडॉप्टेड बच्चे को पेरेंट जिस माहौल में रखते हैं वो उसी के अनुकूल बन जाते हैं, यानी एडाप्ट मीन्स अनुकूल बनाना, एडॉप्ट मीन्स गोद लेना। तो इसको आप ध्यान रख सकते हैं। अगर आप कभी भी ए और ओ में कंफ्यूज होना कि किसका मीनिंग गोद लेना था, किसका मीनिंग अनुकूल बनाना, तो आप क्या बोल सकते हैं? यहाँ पे देखिए ओ है, यानी एडो गो, एडो गो यानी एडॉप्ट गोद लेना, ऐसे करके ओ ओ है दोनों जगह, तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए इसका synonym turn, attemper, attemper, coordinate, naturalise, coordinate. तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा एडल, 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 एडल। तो यहाँ पे आप इसका की पॉइंट कैसे लगाएंगे? अडल। इसका मीनिंग क्या होता है? कंफ्यूज। एडल मडल दोनों का मीनिंग क्या होता है? कंफ्यूज, यानी make unable to think clearly, यानी कंफ्यूज होना, किसी चीज़ को क्लियरली ना सोच पाना। तो देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे आप क्या बोलेंगे? ए डल है यार, तभी तो हर काम में कंफ्यूज हो जाता है। डल मीन्स क्या होता है? जिसको हम बोलते हैं डल, डल मतलब क्या बोल सकते हैं कि कमज़ोर है, यानी ये डल है यार तभी तो हर काम में, हर काम में कंफ्यूज हो जाता है, यानी एडल है, ये डल है, ये डल है, अडल है, मडल है।
तभी हर काम में कंफ्यूज हो जाता है। यानी एडल या मडल मीन्स क्या हो जाएगा? कंफ्यूज होना। इसका मीनिंग क्या, हम इसका synonym dregs, lees, ripen, muddled, muddle, ऐसे करके आप इसको ध्यान रख लेना। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा अडेप्ट, अडेप्ट। अभी देखिए हमने ऊपर क्या पढ़ा, A D A P T, adapt, A D A P T, adapt means अनुकूल, A D O P T, adopt means गोद लेना। अब यहाँ पे आ गया adept, adept, A D E P T. देखिए आपको ये मतलब कितना अच्छा है, आप कंफ्यूज हो सकते थे अगर ये आप अलग-अलग जगह पढ़े होते हैं, लेकिन अगर आपको ये तीनों एक साथ मिल गया तो आप यहाँ से एकदम क्लियर कर लेंगे किसका मीनिंग क्या होता है। एडेप्ट मीन्स अनुकूल, एडॉप्ट मीन्स गोद लेना, एडेप्ट मीन्स प्रवीण, यानी किसी चीज़ में कुशल, जिसको हम बोलते हैं वेरी स्किल्ड, यानी किसी भी चीज़ के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी होना। मतलब किसी, मान लो आप डांसर है, आप डांसर हैं और आपको डांस के बारे में खूब अच्छे से जानकारी है, नॉलेज है, आप उसमें एकदम स्किल्ड हैं, उसी को हम बोलते हैं कि प्रवीण, यानी आप डांस में बहुत ही प्रवीण हैं, एडेप्ट हैं। यानी हमने जिस बच्चे को एडॉप्ट किया है वह बहुत प्रवीण है, जिस बच्चे को गोद लिया वह बहुत प्रवीण है। एडॉप्ट और एडेप्ट मीन्स प्रवीण। तो इसको फ्रेंड्स आप याद रख लेना। देखिए यहाँ पे इसका सिनोनिम स्किलफुल, मास्टरी, यानी जो भी आपको कोई ऐसा चीज़ पता हो जिसमें आपको उसमें मास्टरी लेवल की एकदम नॉलेज हो, प्रोफिशिएंट, टैक्टफुल, स्किलफुल, तो ये आप ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अढेयर, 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 अढेयर। तो देखिए इसको आप क्या पढ़ सकते हैं, अधेड़, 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 अधेड़। अधेड़ किसको बोलते हैं, अभी मैंने आपको बताया आधे उम्र के लोग, यानी जो पुराने जमाने के लोग होते हैं उनको बोलते हैं अधेड़, यानी बूढ़े लोगों को अधेड़ बोलते हैं, अधेड़। देखिए इसका मीनिंग क्या होता है, पालन करना। अधेड़ मीन्स पालन करना, यानी अधेड़ उम्र के लोगों की आज्ञा का पालन करना बच्चों का कर्तव्य है। अधेड़ मीन्स पालन करना, यानी अधेड़ उम्र के लोगों की आज्ञा का पालन करना बच्चों का कर्तव्य है। तो ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। अधेड़ मीन्स पालन करना। सिनोनिम क्या हो जाएगा friends, stick, attach, cleave, hold, cling. Next देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा अडेरेंट, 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 वो क्या था, अढेर, ये क्या है, अडेरेंट, अडेरेंट। तो आप इसको कैसे बोलेंगे, आप बोलिए आधा, आधे रेंट, आधे रेंट, आधे रेंट। तो आप बोलिए कि जो भी मेरे समर्थक होंगे, जो भी समर्थक होंगे मैं उनको आधे रेंट दूंगा, आधे रेंट दूंगा। जो मेरे समर्थक होंगे मैं उनको आधे रेंट दूंगा। जो मेरे सपोर्टर होंगे यानी समर्थक होंगे मैं उनको आधे रेंट दूंगा। यानी आधे रेंट मीन्स, यानी अधेरेंट मीन्स क्या हो जाएगा, समर्थक। तो ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स अधेरेंट का जो है सिनोनिम क्या हो जाएगा, satellite, upholder, partisan, follower, disciple, disciple. तो ऐसे करके आप इसको याद रखना। देखिए नेक्स्ट फ्रेंड्स हमारा एडजॉर्न, एडजॉर्न। तो देखिए फ्रेंड्स आज मैं इसका जो है नहीं बताने वाली, आप इसका खुद ट्रिक बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कोई अच्छा सा। इसको आप छोड़ दीजिए, ये सब नहीं पसंद है मुझे, आप कोई अच्छा सा बनाइए। इसका मीनिंग क्या होता है? विलंब करना। तो आप एडजॉर्न का आप यहाँ पे ट्रिक बनाइए और मुझे बताइए, कोई सा भी निमोनिक्स कैसा भी आप कमेंट करके बताएंगे। अब से मैं आपको एक वर्ड दिया करूँगी जिसका आप बनाएंगे कुछ नया नया सा। तो देखिए इसका सिनोनिम भी देख लेना, मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी, यहाँ पे नहीं बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.